हेलो फ्रेंड मैं आपका स्वागत करती हूँ हमारे यूटूब चैनल रिकी इंडिया में फ्रेंड आज अब हमारे चैनल पर बहुत इंट्रस्टिंग वीडियो देखने जा रहे हैं वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्स्ट्राइब करें आईए दोस्तों जानते हैं क्या है नागमडी के पीछे का रहत जानने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें ये बात तो आप सबने सुनी होगी कि नागमडी एक ऐसी चीज होती है जिसको भी मिल जाए वो आदमी रातो रात अमीर हो जाता है और वो जो करना चाहे वो कर सकता है क्या कभी ऐसा होता है जिस आदमी को नागमडी मिली हो और वो अमीर हुआ हो और जो मांगा हो उसको वो मिला हो तो दोस्तों हम आपको बताते हैं क्या है इसके पीछे की सच्चाई आखिरकार ये नागमडी इन नागों के पास ही क्यों होती है क्यों कोई आदमी आज सब नागमडी नहीं ले सका नागमरी एक ऐसे मोती के आकार की होती है और ये जिन सापों में मिलती है वो इंडोनेशिया मलेशिया में पाय जाते हैं और इसको कूब्रा पल और नेच्टरल पल के नाम से भी जाना जाता है इनका आकार और डिजाइन कुछ फिश पल से मिलता जोलता है लेकिन मेरे ख्याल से आप लोगों ने ये कहानी सुली होगी कि नागमरी उन सापों को मिलती है जो हजारों सालों कर जिन्ना रहते हैं और उन सापों को सब नागराज बोलते हैं वो सभी साप का राजा माना जाता है नागमडी कैसे दिखती है ये बास आप सबके मन में आती होगी तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि नागमडी बहुत छोटी सी एक मोती की तरह होती है ये भी बताया जाता है कि जैसे जैसे नागमडी की उमर बढ़ती है वैसे उसका आकार भी बढ़ता है जब स्वाती नक्षत्र में बारिश होती है जो बारिश की बूंदे नागों के मुँ में जाती है नागमणी बन जाती है दोस्तों आशा करती हूँ आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें और जादा से जादा शेयर करें ताकि सब कोई यह इंट्रेस्टिंग वीडियो मिल सकें धन्यवाद